दोस्तों एसीवी का नाम बनाने वाला और एसीवी के परती लोग को अपनी और एट्रेक्ट करने वाला मारती सिजुकी बिटारा बिड़िजा एक नया जनरेशन लेकर इंडियन मार्केट में लाँच होने जा रही है उससे पहले नमस्कार दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपको इस स्मार्ट कार रिव्यू में मेरे नाम है सौरब जहां आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले मारती सिजुकी की दिमोस्ट पॉपलर इंडियास कस्टूमर टॉप सेलिंग एसीवी मारती सिजुकी विडारा बरिजा का एक नया जनरेशन लाने की तैयारी कर रहा है इसमें कि हमें बहुत से नए फिचर्स और बहुत से कुछ इंपर्टेंट फिचर्स और कुछ नया जनरेशन देखने को मिलने वाला है जी आ दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि बजट इंडियन मार्किट में उतारा था तो उस टाइम पे फोर्स सब कॉमपेक एसीवी कार का जो सेग्मेंट था काफी नया नया था तो वहीं लोगों ने नया प्रोडेक्ट देखकर लोगों ने काफी एट्रेक्ट हुए और पसंद भी किये थे और एस्पेसली मारती सुजुकी विटारा विर्जा को लोगों ने काफी जादा प्यार दिया और दिल से चाकर खड़ीता था तो काफी पसंदिदार एस्पी बन गई थी और जब ये एस्पी लॉंच हुई थी तो रोड पर चलते वक्त हर एक दूसरी गाड़ी विटारा विर्जा ही देखने को मिल जाया क और वहीं दोस्तों इस एस्वी कार में आपको 1.3 लिटर का पैट्रोल इंजन आया करता था जो की काफी मसूर था और चलने में भी काफी आसान हुआ करता था और मायलेज भी इस एस्वी कार की काफी अच्छी थी और साथ ही ये थोड़ी बड़ी और उची-उची सी दिख और आपको कोई भी ये स्मार्ट कार की रिव्यू चीए तो सब्सक्राइब कर ले हमारे चैनल स्मार्ट कार रिव्यू को दोस्तों अगर वीडियो अपसंद आये तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना तो दोस्तों जब ये एस्वी लाँच हुई थी और उस टाइम पर है दीजल में आया करती थी तो इसमें लोग को कहीं न कहीं पैट्रोल की कमी महसूस हुआ करती थी और वहीं अब स्रिप ये पैट्रोल में आती है तो कहीं न कहीं लोग को डीजल में कमी महसूस निकलती है और आज के समय में ये एस्वी फिचर्स बाइज भी काभी ओटेड हो गया संरूफ नहीं आए और जैसे आज के गाड़ियों में जो मोडन फिचर्स आ रहे हैं वो नहीं आए तो सारी चीजे कहीं ना कहीं लगता है कि यार कंपनी को अपडेट करके देखना चाहिए तो आज मैं आप लोगों के लिए मारती सुझुकी विटारा विड़ा की नेक्स जनरेशन की कुछ फिचर्स डिटेल लेकर आया हूँ तो आज हम बात करेंगे मारती सुझुकी नेक्स जनरेशन विड़ा विड़ा की तो दोस्तो बात कर ले सबसे पहले हम इसके लुक्स और डिजाइन की तो आने वाली मारती सुझुकी की विड़ारा विड़ा नेक देखने को मिलेगी जो की काफी प्रीमियम बिनाएगी पहले से ज़्यादा विटारा विर्जा को और साथ ही आपको नियूरी डियान प्रजक्टर हैडलेम के साथ नई LED डियारल्स, नए डियान की टेल लाइट, सार्फिस अंटीना, ओर वियम विटान इंडिगेटर, स्कीट साथ आपको नए डियान की स्टील विल या लॉय विल की ऑप्शन जैसे फीचर्स आपको इसके एक्स्ट्ययल लुक्स में देखने मिलेंगे दोस्तों बताया जा रहा है कि इस नई SUV कार में आपको डियल टर और मॉन टॉन कलर की ऑप्शन भी देखने को मिल सकती है दोस्तो 1.3 लिटर एंजन था लेकिन अब उस इंजन को डिसकंटीन्यू कर दिया गया है विकॉज बदलते जनरेशन को देखते हुए जो नई जनरेशन बिटारा विड़ी या SUV अब जो इंजन्स आएगी ओहर है सकता है 1.5 लिटर का मिड हैबरेट पीए 6 इंजन जो की 104 पीएस के करी पावर और 138 न्यूटर मीटर का डॉट जनरेट करता है और इस इंजन के साथ आपको दो ट्रांसमिशन की ओप्षन देखने को मिल सकता है जो की मैनुवल के साथ साथ ओटोमेटिक होगी और वहीं आप इसकी मैलेज की बात करोत इसमें आपको मैनुवल के साथ 17.3 किलो 121,3-2,1-6,000,3-4,000 बात की देखने को ओटोमेटिक एंजन में मैलेज देखने को मिलेगा दोस्तों जिनेवा मोटर्सों में इस कार को सो केस किया गया था वहाँ इस कार को फ़ोल ड्राइब की आप सब्सक्यों में देखने को मिलती थी जिससे लोग को कही ना कहीं बहुत जादा ़ुटारा विर्जा से डीजल इंजाने की कमी देखने को मिलता था लेकिन अब जो 2021 की मारुती सुरinka भीड़ीजा आर यह है उसमें बताया जा रहा है कि पैटोल इंजन के साथ साथ आपको डिजल इंजन के साथ पाटोल है nuestras इंजन की ऑप्षान देखने को मिलने इंजन होगा जो कि BS6 नाम के साथ 94 PS के करीब पावरा 225 Nm का टोड़ जन्रेट करता है और ये डीजल इंजन आपको ओटोमेटिक के साथ साथ मैनवल आप्शन में भी एबलेबल होने वाली है दोस्तों वहीं थोड़ा द्यान दे इसके इंटियर की तरब तो 2021 मार्ती सुजु जो कि बिटारा बिडिजा एसी वी कार की इंटियर को पहले के जादे काफी स्पेशियस और काफी प्रीमियम बनाया गया है इसके इंटियर फ्रंड में आपको 10 इंच के करीब इंपूट ट्रेटर स्किन डिस्पले दिया जाता है जो की कनेक्टिविटी जिसमें आपको नए स्टेरिंग विल देखने को मिलेगी जो की काफी सौप्ट होगी और सुजुकी की बेजिंग के साथ लैस होगी और यह स्टेरिंग पावर स्टेरिंग होने वाला यानि पूरा विंडो कंट्रोल और पूरा मेजिक कंट्रोल आपके हाथों में होगा और साथ ही आपको इसके इंटियर में 7 इंसकी डिजिटल इंस्टूमेंट कलक्षर जिसमें की आपको सारे इंफोरिमेशन मिलेगी और साथ ही आपको इसके इंटियर में पूस्ट आश टॉफ बटन, वाइलेस मुवाइल फोन चार्जिंग, फाइब सीटिंग अरेजमेंट, हीटेड एंड बें सकती है, दोस्तों पहले बाली विटारा विरिजा एसीवी में ये सारे फीचर्स एवलेबल नहीं थे, लेकिन एसीवी के सेग्मेंट में जो स्मार्ट फीचर्स आरहे हैं, उससे देखते हुए मारुति ने विटारा विडिजा का एसीवी को काफी अच्छे से डिजाइन द सेटिब कार के लिकिन अब आने वाली विटारा विडिजा उसको और भी ज्यादा काभी पावर्फुल बनाये गया है बाकी सारे कार को ठीडिया की रीटिंग मिली हुई है तो इस बात से अनुमान लगाया जा सकता है कि मीड क्वालिटी में विटारा विडिजा एसीपी काफी बढ़िया है जो कि इस कार की बॉड़ी है वो आपको हाइस्टेन एस्टिल बॉड़ी देखने को मिलने वाली है और साथ ही आपको इसके सैफ्टी में सिक्स एयरवेग काफी बहुत साइब बढ़िया है तो दोस्तो यह थे इसके सैप्टी के फिचर्स अब जो इसकी मारती सुझू की बिटारा विड़जा एसीबी कार की लॉंच होने वाली है वो होने वाली है इंडियन मार्केट में 2021 के लास्ट या 2022 के फस्ट मन तक लॉंच किया जाएगा इसका सीधा-सीधा मुकावला मेंदरा की XGB 3W किया की सेल्टर सुंड़ई की करेटा निसान की मैगनाइट जैसे सांदार कारों से कड़ी टकर होगी तो फैनली इसकी कार की प्राइज इंडियन मार्केट में एक अनुमान की अनुसार जो इसका बैस मोडल होने वाला है वो 8 लेक से शुरू होकर स्टार्टिंग प्राइज इसकी बैस मोडल की 8 लेक से शुरू होकर 12 लेक तक की आप सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को विदबा ले ताकि एसी स्मार्ट कार की वीडियो मिले आपको सबसे पहले और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को